Hi friends, welcome back to Education India. तो आज हम बात करेंगे मौसम विभाग के बारे में, जिसकी तरफ से देश के इलाकों में भयंकर चेतावनी जारी हुई है और देश के इलाकों को भयंकर और भीषण तबाही से सावधान रहने को भी कहा है। दरअसल बात यह है कि हिक्का तूफान के असर से फिर से मानसून सक्रिय हो चुका है और इसी कारण जो है 26 से लेकर 30 सितंबर तक देश के इलाकों में भारी बारिश होगी और आपको इसी बारिश से सावधान और बच के रहना होगा। और ऐसे में ही मौसम विभाग ने हाई अलर्ट जारी किया है आप सभी के इलाकों में। तो अभी हम आपको इसी के बारे में संपूर्ण जानकारी बताएंगे और आपको ये बता देंगे कि कहां कहां पर हाई अलर्ट जारी हुआ है और कहां कहां पर आपको भी इस भारी बारिश से सावधान रहने को कहा है। तो पूरी की पूरी अभी हम आपको इस भारी बारिश के बारे में जानकारी देंगे, इसलिए आप वीडियो पूरा का पूरा ध्यानपूर्वक लास्ट तक देखते रहिए। लेकिन उससे पहले आपसे हमारी एक छोटी सी गुजारिश भी रहेगी कि यदि आप कोई भी जानकारी मौसम की सबसे पहले प्राप्त करना चाहते हो तो आप हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, जिसके लिए आपको आपको वीडियो के नीचे एक लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, आपको उसको दबा देना है। और जैसे ही आप उस सब्सक्राइब बटन को दबाएंगे तो पास ही में आ जाएगा एक घंटी का निशान, उसको भी आप सभी दोस्तों को जरूर दबाना है ताकि आप सभी को हर एक जानकारी मौसम की सबसे पहले ही मिल जाए। और साथ ही साथ आप इस वीडियो को लाइक और शेयर भी अवश्य करिए ताकि आपका सपोर्ट भी इस वीडियो को मिले और ये वीडियो आपके सभी भाइयों बहनों मित्रों के पास भी चला जाए। तो चलिए अब हम बात करते हैं मौसम के हाल के बारे में और आपको ये बता देते हैं कि कहां-कहां पर होगी भारी बारिश और कहां-कहां पर आप सभी दोस्तों को बच के रहना होगा इस भारी बारिश से भी। तो भारतीय मौसम विभाग ने देश के कई हिस्सों में जो है भारी बारिश को लेकर चेतावनी जारी की है और कुदरत के बहुत ही बड़े भीषण प्रलय को लेकर आप सभी को अलर्ट भी किया है। अब कौन-कौन से इलाकों में भयंकर प्रलय और भीषण बारिश की चेतावनी दी है, चलिए अभी आपको पूरी पूरी जानकारी बता देते हैं। तो भारतीय मौसम विभाग की तरफ से आ चुका है बहुत ही बड़ा अलर्ट और कहा जा रहा है कि चक्रवाती तूफान हिक्का के बाद 12 राज्यों में बढ़ चुकी है मानसून की रफ्तार और इसी कारण भारी बारिश होगी 12 राज्यों में। और ऐसे में ही भारतीय मौसम विभाग ने बड़ी तबाही की भी चेतावनी दी है देश के 12 बड़े राज्यों में। तो भारतीय मौसम विभाग का यह कहना है कि हिक्का तूफान के असर से अगले 3 से 5 दिनों तक देश के इलाकों में जो है भारी बारिश होगी और अधिकांश 12 राज्यों में भारी बारिश और अच्छी बारिश देखने को मिलेगी। मौसम विभाग का यह कहना है कि देश से पूरी भागों में फिर से बारिश की गतिविधियां बढ़ चुकी है और यहां पर आपको बताएं तो कुछ इलाकों में भारी बारिश की भी आसार चल रहे हैं, ऐसा भारतीय मौसम विभाग ने कहा है। भारतीय मौसम विभाग का कहना यह है कि प्रयागराज, पटना, गया, वाराणसी, मिर्जापुर सहित दक्षिणी उत्तर प्रदेश के इलाकों में अलावा जो है बिहार के कुछ इलाकों में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है और इसी के साथ जो है देश के और भी बारह राज्यों में भारी बारिश हो सकती है। तो भारतीय मौसम विभाग के मुताबिक पश्चिम बंगाल, झारखंड, मध्य प्रदेश के कुछ इलाके सहित कोंकण, गोवा और महाराष्ट्र में देखने को मिल सकता है भारी बारिश का असर और इका तूफान का असर। और इसी के साथ ही झारखंड के रांची, जमशेदपुर में सबसे ज्यादा मानसून मेहरबान रह सकता है और वहीं पश्चिम बंगाल के कोलकाता, बिंदापुर में भी अच्छी बारिश हो सकती है, ऐसा भारतीय मौसम विभाग की तरफ से अनुमान आया है। और इसी के साथ ही अनुमान ये भी है कि पश्चिम बंगाल और तटीय उड़ीसा में भी अच्छी बारिश देखने को मिल सकती है और वहीं उड़ीसा के तट आंतरिक शहरों सहित झारखंड, पूर्वोत्तर भारत के राज्यों में फिलहाल हल्की से जो है मध्यम बौछारें गिरने की संभावना चल रही है। और इसी के साथ तटीय कर्नाटक और जो है केरल, दक्षिणी तमिलनाडु में भी कई जगहों पर मध्यम से भारी बारिश हो सकती है। वहीं तटीय आंध्र प्रदेश में भी हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। तो इसी के साथ ही कई जगहों पर भारी बारिश का पूर्वानुमान जारी है और देश के बारह राज्यों में इक्का तूफान के बड़े असर की चेतावनी मिली है। तो चलिए देख लेते हैं अब किस प्रकार से इन बारह राज्यों में भारी चेतावनी मिली है मौसम विभाग की तरफ से और किस प्रकार से आप सभी को इन बारह राज्यों में सावधान रहने को भी कहा है भारतीय मौसम विभाग ने। तो भारतीय मौसम विभाग का कहना यह है, सबसे पहले तो राजस्थान के यहाँ पर जो जिलों में है वह मानसून अभी भी सक्रिय है और मौसम विभाग का कहना यह है कि आठ जिलों में भारी बारिश हो सकती है अभी भी और इसी को लेकर बारिश की भारी चेतावनी मौसम विभाग ने राजस्थान के इलाकों में दी है और राजस्थान में इक्का के तूफान की बड़ी असर की संभावना भी बताई है। तो राजस्थान में अब की बार मानसून जमकर मेहरबान हो रहा है और इसी के चलते बारिश ने पिछले कई सालों के रिकॉर्ड तोड़ भी दिए और ऐसे में आगे भी यही लग रहा है कि फिर से कई रिकॉर्ड टूटेंगे और बताया यह जा रहा है कि आज और कल भारी बारिश देखने को मिलेगी। मौसम विभाग के अनुसार ये बताया जा रहा है कि राजस्थान के कोटा, धौलपुर, सवाई माधोपुर, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़, राजसमंद और करौली में भारी बारिश हो सकती है और इसके अलावा जो है कुछ और इलाकों में भी अच्छी बारिश देखने को मिल सकती है। आपको बताएं तो भारतीय मौसम विभाग की तरफ से आठ जिलों के लिए भयंकर ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है और कुछ इलाकों के लिए येलो अलर्ट की भी राजस्थान में चेतावनी मिली है और राजस्थान के अधिकांश हिस्सों में भारी से भारी बारिश की आशंका चल रही है भारतीय मौसम विभाग। और इसी के साथ ही हिमाचल प्रदेश में भी भारी बारिश को लेकर आशंका जाहिर हो चुकी है भारतीय मौसम विभाग की। और भारतीय मौसम विभाग ने बताया है कि अगले दो दिन हो सकती है भारी बारिश और मौसम विभाग ने इसी संबंध में जारी की एक बहुत ही बड़ी चेतावनी भी। तो भारतीय मौसम विभाग की तरफ से शिमला और सहित कुछ इलाकों में भारी बारिश को लेकर चेतावनी जारी हुई है और मौसम विभाग का कहना यह है कि 27 और 28 सितंबर को जो है मैदानी व मध्य पर्वतीय क्षेत्र में भारी बारिश हो सकती है और ऐसे में चेतावनी जारी की गई है। मौसम विभाग का कहना यह है कि पिछले दिन तो जो है मौसम साफ रहा है और आज भी मौसम साफ चल रहा है, लेकिन मौसम में बदलाव सत्ताईस और अट्ठाईस सितंबर को देखने को मिलेगा और भारी मिजाज के साथ भारी बारिश होगी राज्य भर में, ऐसा भारतीय मौसम विभाग की तरफ से अनुमान आ रहा है। भारतीय मौसम विभाग का कहना यह है कि बिलासपुर, हमीरपुर, सुंदरनगर जैसे चंबा, कांगड़ा इलाकों में भारी बारिश देखने को मिल सकती है और इन इलाकों में बड़ी चेतावनी भारतीय मौसम विभाग ने दी है हिमाचल प्रदेश में। और वहीं भारतीय मौसम विभाग ने एमपी के बारह जिलों में येलो अलर्ट जारी कर बड़ी चेतावनी दी है और इसी के साथ ही बिहार में भी भारी बारिश के आसार बता दिए हैं। मौसम विभाग का कहना यह है कि अनूपपुर, डिंडोरी, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा, सिवनी सहित बारह जिलों में भारी बारिश देखने को मिल सकती है मध्य प्रदेश में। और इसी के चलते मध्य प्रदेश में अगले चौबीस घंटे आप सभी को पूर्णतः सावधान रहने को कहा है। तो भारतीय मौसम विभाग का कहना यह है कि मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल सहित कई हिस्सों में जो है गुरुवार को आंशिक बादल छाए हुए हैं और इसी को लेकर मौसम विभाग ने बताया है कि भारी बदलाव मौसम में देखने को मिलेगा और बारह जिलों में भारी बारिश देखने को मिलेगी। मौसम विभाग का कहना यह है कि अरब सागर और बंगाल की खाड़ी से आ रही नम हवाओं के कारण जो है राज्य में न रुक रुक कर बारिश का दौर जारी है और ऐसे में अब ये बताया जा रहा है कि भारी बदलाव देखने को मिल सकता है और मिजाज बदल सकता है इस मौसम का और हो सकता है भयंकर। ये भारतीय मौसम विभाग की तरफ से चेतावनी आ रही है मध्य प्रदेश के लिए और इसी के साथ ही मध्य प्रदेश में बारह जिलों में भारी से भारी बारिश को लेकर हाई अलर्ट जारी किया है भारतीय मौसम विभाग ने। और इसी के साथ ही जो है मुंबई और पुणे में भी भारी बारिश को लेकर चेतावनी जारी हो चुकी है और स्कूल कॉलेज हो चुके हैं बंद। और यहाँ पर मौसम विभाग ने बहुत ही बड़ी चेतावनी दी है। इससे पहले बता दें आपको तो पाँच लोगों की यहाँ पर जनहानि भी देखने को मिल चुकी है और यहाँ पर महाराष्ट्र में हाल काफ़ी बेहाल हो चुके हैं। तो भारतीय मौसम विभाग ने मुंबई और पुणे में कल रात से हो रही बारिश को लेकर अलर्ट जारी कर दिया है और इसी के साथ ही रिपोर्ट में यह बता दिया है कि अब तक पाँच लोगों की राज्य में जनहानि देखने को मिल चुकी है और मौसम विभाग का कहना यह है कि भारी बारिश के साथ तकरीबन 10 से लेकर 15 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएँ चल सकती है और इसी के साथ ही हो सकती है भारी बारिश से साथ भारतीय मौसम विभाग का अनुमान हुआ है पुणे और जो है कुछ बड़े इलाकों के लिए महाराष्ट्र में। और इसी के साथ ही साथ जो है छत्तीसगढ़ में भी जो है छह जिलों में भयंकर बारिश को लेकर अगले 24 घंटे तक अलर्ट जारी हो चुका है और प्रदेश भर के हर सभी इलाकों में जो है हल्की बारिश की संभावना भी जता दी गई है। तो रायपुर, पेंड्रा रोड, बिलासपुर, दुर्ग, अंबिकापुर और राजनांदगांव में देर रात से बारिश का दौर जारी है और ऐसे में इन छह जिलों में भयंकर बारिश को लेकर फिर से भयंकर चेतावनी मौसम विभाग ने दी है और राजधानी रायपुर सहित इन छह इलाकों के लिए भारी बारिश से जो है रात के कोई आसार भी नहीं बताए हैं भारतीय मौसम विभाग ने। और इसी के साथ ही भारतीय मौसम विभाग ने यह भी कहा है कि आप सभी सावधान रहिएगा क्योंकि यहाँ पर हो सकती है भारी जनहानि भी। ये मौसम विभाग की चेतावनी छत्तीसगढ़ के लिए निकल के आ रही है और छत्तीसगढ़ के इलाकों को सावधान रहने को भी मौसम विभाग कह रहा है। और अब हम बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश की, जहां पर बताया जा रहा है कि बारिश के हैं आसार और मौसम विभाग का कहना यह है कि उत्तर प्रदेश के सोनभद्र, प्रयागराज, वाराणसी, गाजीपुर, जौनपुर और प्रतापगढ़ सहित जो है कुछ इलाकों में बारिश हो सकती है। और इसी के साथ ही मौसम विभाग ये भी कह रहा है कि बिहार के पटना, गया, भोजपुर, नालंदा, नवादा, बेगूसराय, किशनगंज, अररिया, पूर्णिया और कटिहार में भी अलग अलग स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है और एक दो स्थानों पर भारी बारिश भी देखने को मिल सकती है। उत्तर प्रदेश के साथ ही बिहार के इलाकों में ऐसा भारतीय मौसम विभाग का अनुमान आ रहा है और इसी कारण मौसम विभाग ने बड़ा अलर्ट देते हुए देश के इलाकों को सावधान रहने को भी कहा है। तो इस प्रकार से यह है पूरी की पूरी मौसम की जानकारी। यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक अवश्य करिए, साथ इस वीडियो को शेयर भी अवश्य करिएगा। तो आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो में बस नहीं था, धन्यवाद फिर से। जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम।